नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम संस्कृत का पाठ चौथे पढ़ने वाले हैं। चतुर्दश पाठ है, चौदहवां पाठ। इस पाठ का नाम है सुभाषितानी। इसका अर्थ है अच्छे कथन, ठीक है? तो पहला है अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धोपसेविनः तस्वा चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। अर्थात जो व्यक्ति अपने से बड़ों का रोजाना सम्मान करता है और उनकी सेवा करता है, उसकी चार चीजें बढ़ जाती हैं। कौन कौन सी? आयु, विद्या, यश और बल। ये चार चीजें उस व्यक्ति की बढ़ जाती हैं जो रोजाना अपने से बड़ों का सम्मान करता है, ठीक है। पृथ्व्यां त्रीणि रत्नानि जलमन्नम सुभाषितम मूढ़ै पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधीयते। अर्थात हमारी पृथ्वी पर तीन रत्न हैं। कौन कौन से हैं तीनों रत्न? जल, भोजन और मीठा बोलना। सुभाषितम का अर्थ होता है अच्छा बोलना, मीठा बोलना, ठीक है। मूढ़ई, मूर्ख लोगों को पाषाण खंडेशु पत्थर के टुकड़े ही रत्न संज्ञा विधीयते, रत्न मानते हैं। जो मूर्ख लोग हैं वे केवल पत्थर के टुकड़ों को ही रत्न मानते हैं। लेकिन हमारी पृथ्वी पर कौन कौन से रत्न हैं? भोजन है, जल है और अच्छा बोलना, ठीक है। काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निद्रा तथैव चे अल्पाहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम। काक चेष्टा कोए जैसी चतुराई, बगुले जैसा ध्यान, स्वान जैसी निंद्रा यानी स्वान जैसे सोना, कम खाना और ग्रह का त्याग, ये विद्यार्थी के पांच लक्षण हैं, ठीक है। अलसस्य कुतो विद्या, अविदस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतो सुखम। कहने का अर्थ यह है कि जिस जो आलसी है उसको विद्या प्राप्त नहीं होती और जो अनपढ़ रह गया उसके पास धन नहीं होता, जिसके पास धन नहीं है उसके मित्र नहीं होते और जिसका मित्र नहीं होता उसे इस दुनिया में कहीं।